नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल Worlds Green में स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं February मंथ में आप किन किन Flower Plants को ईजिली सीड से और कटिंग से ग्रो कर सकते हैं, उससे सूट जुड़ी हुई सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं आपको बता देता हूँ कि आप कौन-कौन से Flower Plants को February मंथ में ईजिली ग्रो कर सकते हैं अपने घर में या अपने गार्डन में ईजिली। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो, तो सबसे पहला फ्लावर प्लांट जो आता है वो आया हमारा सनफ्लावर, जो कि है सूरजमुखी। यह तिलहन फसल है, लेकिन फूलों के लिए भी इन्हें उगाया जा सकता है। इनके फूलों का रंग पीला और नारंगी होता है। सूरजमुखी का फूल हमेशा सूरज की तरफ झुका हुआ होता है। हर प्रकार की मिट्टी में इसको हम उगा सकते हैं, यानी इसको हम गमले में और अपने गार्डन में आसानी से उगा सकते हैं। बीजों से इनको उगाया जा सकता है और बीजों को आप अगले मंथ के लिए स्टोर भी कर सकते हैं, क्योंकि बीजों का साइज़ काफ़ी बड़ा होता है सनफ्लावर का। तो इस फ्लावर प्लांट को आप February मंथ में आसानी से उगा सकते हैं। नेक्स्ट फ्लावर प्लांट जो आता है वो आता है हमारा विनिका। इसको सदाबहार नाम से भी जानते हैं। इनके फूलों का रंग लाल, पीला, सफ़ेद, गुलाबी आदि रंगों में आसानी से आपको ये देखने को मिल जाएगा। हर प्रकार की मिट्टी में इसे उगाया जा सकता है। सदाबहार यानी इसको आप किसी भी महीने में आसानी से उगा सकते हैं। सदाबहार को गमलों में भी उगाया जा सकता है। गमलों का साइज जो आपको रखना है छः से आठ इंच का होना चाहिए। सालों भर फूल खिलते हैं इनके फ्लावर प्लांट पे। डेली वाटरिंग भी नहीं चाहिए, काफ़ी कम वाटर में ये आसानी से उग जाता है और इसमें काफ़ी ज़्यादा फ्लावर आते हैं। बीज छोटे और काले होते हैं। तो इस फ्लावर प्लांट को भी आप February मंथ में आसानी से उगा सकते हैं। नेक्स्ट फ्लावर प्लांट जो आता है February मंथ का वो है हमारा मैरीगोल्ड यानी गेंदा। इसको भी हम February मंथ में आसानी से सीड से उगा सकते हैं। इसके फ्लावर प्लांट के जो रंग होते हैं, फूलों का रंग हर प्रकार के रंग में आपको देखने को मिल जाएगा। लाल, पीला, सफ़ेद, हर रंग में आपको ये देखने को मिल जाएगा। तो इसको भी आप अपने February मंथ में अपने गार्डन में अपने गमलों में इजीली ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट फ्लावर प्लांट जो आता है वो आता है हमारा मॉर्निंग ग्लोरी। यह फूल सुबह साढ़े छः बजे तक खिलते हैं और दोपहर होते होते मुरझा जाते हैं। इन फूलों का रंग गुलाबी, सफ़ेद, नीला होता है। हम इनको सीड से और कटिंग से दोनों से ग्रो कर सकते हैं। February में लगाने के बाद अप्रैल मई तक हमें ये फूल देंगे। तो इन फ्लावर प्लांट को आप February मंथ में ज़रूर लगाइए अपने गार्डन में या अपने गमलों के अंदर। नेक्स्ट फ्लावर प्लांट जो आता है वो आता है हमारा पोर्टुलका। इसको हम संजीवनी बूटी के नाम से भी जानते हैं। इनके फूलों का रंग लाल, पीला, सफ़ेद, नारंगी, गुलाबी आदि होते हैं। फूल बहुत खूबसूरत और आकर्षित होते हैं। इन पे तितलियाँ और मधुमक्खियाँ आकर्षित होती हैं। पौधा छोटा और जल्दी उगता है। धूप ज़्यादा चाहिए इन Flower Plants को, जल्दी से सूखेगा नहीं फूल हमारा। तो इस फ्लावर प्लांट को भी आप February मंथ में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट फ्लावर प्लांट जो आता है वो आता है हमारा एडेनियम। इसके फूलों का रंग सफ़ेद, गुलाबी, लाल, पीला, काला होता है।
इस फूल की जो चौदह वैरायटी आपको प्रजाति देखने को मिल जाएगी ऑल वर्ल्ड के अंदर। धूप में अच्छे खिलते हैं, कटिंग और सीड्स से हम इसको लगा सकते हैं। February में हम इस Flower Plants को आसानी से लगा सकते हैं और इससे अप्रैल, मई और जून मंथ तक आपको आपके Flower Plants पे ज़्यादा से ज़्यादा फूल इस Flower Plants से आएंगे। पानी कमी चाहिए और हल्की उपजाऊ मिट्टी में आसानी से हम इसको ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट Flower Plants जो आता है वो आता है हमारा कॉक्सकॉम्ब। इसको हम मुर्गा फूल भी बोलते हैं। यह फूल देखने में बहुत खूबसूरत होता है। इनके फूलों का रंग लाल, पीला, गुलाबी, नीला आदि होता है। इसे हम आसानी से सीडों से उगा सकते हैं। इनके Flower Plants को हम कटिंग से भी उगा सकते हैं। एक बार इस Flower Plants को आप लगा दीजिए, ये आपके अगले साल तक आपके अपने आप उग जाते हैं। यानी एक बार आपको इनको लगाना होता है और इनके सीड्स अपने आप नीचे गिर के आपके उगते रहते हैं। तो ये Flower Plants को भी आप जनवरी February मंथ में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट Flower Plants की, जो कि है हमारा डेलिया। ये भी सूरजमुखी वैरायटी का ही एक पौधा है, यानी सूरजमुखी की किस्म का ही एक पौधा है। इसको भी आप किसी भी मिट्टी में लगा सकते हैं। इसको पानी की कम ज़रूरत होती है और आपको इसको सिर्फ धूप में रख देना है। धूप में काफ़ी अच्छे खिलते हैं। जीनिया, यह भी एक सूरजमुखी की फैमिली से ही है। इनके खूबसूरत फूल कई रंग में मिलते हैं, जैसे लाल, पीला, सफ़ेद, नारंगी, गुलाबी। इनके फूल सुंदर और लॉन्ग लास्टिंग होते हैं। इनके पौधे की ऊंचाई एक से तीन फीट तक की चली जाती है, तो इनको आप गमलों में भी आसानी से लगा सकते हैं। जो गमलों का साइज जो रखना है जीनिया Flower Plants लगाने के लिए आठ से बारह इंच का आपको पोट चाहिए। बीजों से इनको उगाया जा सकता है। इन्हें रेगुलर वाटरिंग चाहिए। हर प्रकार की मिट्टी में अच्छे से उगाया जा सकते हैं। पर Flower Plants ये काफ़ी रंगों में मिलता है आपको, नीला, संतरी, पीला, बैंगनी आदि रंगों में मिल जाएगा। इसको आप हर प्रकार की मिट्टी में उगा सकते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट Flower Plants की, जो कि है हमारा डेजी। इसके फ्लावर के रंग लाल, पीला, सफ़ेद आदि रंगों में हमें देखने को मिल जाएगा। ये हर प्रकार की मिट्टी में अच्छे से उगाया जा सकता है। इसको हम गमले में या फिर गार्डन में आसानी से उगा सकते हैं। नेक्स्ट Flower Plants जो कि है बालसम, इसको हम गुल मेहंदी भी कहते हैं। इसके फूलों का रंग हर रंग में मिल जाता है। ये हाइब्रिड फूल में अगर आप इसको परचेज करेंगे इसका बीज, तो ये ज़्यादा फूल आएंगे हाइब्रिड पौधे के अंदर। पॉट में इसको लगा सकते हैं। फूल सनलाइट में और शेडेड एरिया में दोनों में अच्छे ज़्यादा खिलते हैं। काफ़ी उपजाऊ मिट्टी चाहिए इसके Flower Plants को, रोज़ाना पानी चाहिए, बीज से इसको उगाया जा सकता है। नेक्स्ट Flower Plants जो आता है वो आता है हमारा गोमफेरा। इसको हम मखमली के नाम से भी जानते हैं। इसके फ्लावर का रंग लाल, पीला, सफ़ेद, गुलाबी आदि रंग में पाया जाता है। कट फ्लावर के रूप में इसको यूज किया जाता है। सूखने पर भी इन फूलों का रंग और आकार नहीं बदलता है। फूल हल्के और सुगंधित होते हैं। अच्छी उपजाऊ मिट्टी चाहिए इसको, रेगुलर पानी चाहिए और सनलाइट में ज़्यादा खिलते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट Flower Plants की, जो कि है हमारा गिल्डेरिया। ये सूरजमुखी फैमिली से बिलोंग करता है। इसके फूलों का रंग लाल, पीला, सफ़ेद, गुलाबी आदि रंगों में पाया जाता है। कट फ्लावर के रूप में इसको यूज किया जाता है। इसके फ्लावर की जो प्लांट की ऊंचाई होती है वो पचास से साठ सेंटीमीटर की होती है, तो इसको आप गमलों में भी आसानी से लगा सकते हैं। गमलों का साइज जो रखना है वो छः से आठ इंच का होना चाहिए। बीजों से ये Flower Plants को हम उगा सकते हैं। हर प्रकार की मिट्टी में ये Flower Plants हो जाते हैं और इन Flower Plants को पानी हल्का ही चाहिए। धूप में ज़्यादा खिलते हैं, तो धूप में आप इन Flower Plants को रखिए और आपको ये ज़्यादा से ज़्यादा फूल आपके Flower Plants पे आएंगे।
अब बात करते हैं नेक्स्ट फ्लावर प्लांट जो कि हमारा कॉस्मोस। इसके फूलों का रंग लाल, सफ़ेद, गुलाबी आदि होता है। देखने में फ्लावर काफ़ी अच्छे होते हैं, खूबसूरत होते हैं। पौधे की ऊंचाई मध्यम होती है, पत्ते धागे जैसे पतले होते हैं, ढेरों फूल आते हैं फ्लावर प्लांट पे। पौधा बीजों से उगाया जा सकता है। इसके फ्लावर प्लांट को उगाने के लिए हल्की उपजाऊ मिट्टी चाहिए और इनको पानी कम ही चाहिए होता है। धूप में ज़्यादा खिलते हैं तो धूप में आप इन फ्लावर प्लांट को रखेंगे, अगर गमलों में लगा रहे हैं तो फ्लावर प्लांट पे फूल बहुत ज़्यादा मात्रा में आएंगे। नेक्स्ट फ्लावर प्लांट जो आता है वो आता है सेंटारिया। ये भी हमारा काफ़ी अच्छा फ्लावर प्लांट है। इसके फूलों का रंग हमारा नीला, सफ़ेद, गुलाबी, बैंगनी आदि कलर में ये पाए जाते हैं। मधुमक्खी, तितली इस पर आकर्षित होते हैं। सुंदर और कट फ्लावर के रूप में हमें यूज में आते हैं हमारे। इनके फ्लावर प्लांट की ऊंचाई 40 से लेकर 60 सेंटीमीटर होती है। इन फ्लावर प्लांट को भी हम बीजों से उगा सकते हैं। इनके फ्लावर प्लांट को उगाने के लिए जो उपजाऊ मिट्टी चाहिए वो काफ़ी हल्की उपजाऊ मिट्टी में भी उगाए जा सकते हैं। इन फ्लावर प्लांट को थोड़ा पानी में आप इनको आसानी से उगा सकते हैं। तो दोस्तों, आपको आज की इस वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.